चलिए स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है the species that has a spin only magnetic moment of 5.9 Bohr magneton. देखिए बच्चों लोग दो चीज याद रखिए, एक स्पिन वाली मैग्नेटिक मोमेंट बोला हुआ है, वैल्यू देखिएगा 5.9 बोर मैग्नेटॉन है। अब पूछ क्या रहा है ये किसका है, और ऑप्शन में क्या दिया है निकल, और ये दिया है इसके स्ट्रक्चर के बारे में इंफॉर्मेशन, ठीक है ना। अब इंफॉर्मेशन दिया क्यों है, आप क्या नहीं बता सकते थे? तो आप बता सकते थे, लेकिन इन्होंने एक, एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दिया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं समझने से कि भाई ये इंफॉर्मेशन मुझे क्या बताता है। स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट का मतलब ये होता है कि मेरे पास इंफॉर्मेशन है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स का। For example spin only magnetic moment जो हम लोग डिफाइन करते हैं वो ऐसे डिफाइन करते हैं x into x plus root Bohr magneton, where x is what? X is the number of unpaired electrons, number of unpaired electrons, ठीक है। तो एक इंफॉर्मेशन हमें क्या मिल रहा है स्पिन वाली मैग्नेटिक मोमेंट का, the value is 5.9। अब इस वैल्यू से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, एक झटके में क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बस यहां पर अगर आप इंटरप्रेट सही कर पाए तो, बिना देखे आप फटाक से मार सकते हो। क्या होगा बेटा, अगर आप समझिए 5.9 का मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि x into x plus two square root equals to 5.9। Okay, तो आप बोलोगे sir x into x plus two equals to 5.9 का square and x is integer, x का वैल्यू क्या होगा, क्या होगा? कुछ करने की जरूरत ही नहीं है बेटा, आप निकालोगे x being an integer, x will be equals to 5। So the quick way of calculating is just consider the integral part of it. बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। कैसे? अगर आपने x का वैल्यू देखना है तो जस्ट इंटीग्रल पार्ट आप देखिएगा म्यू एस का कितना दिया हुआ 5.9। डायरेक्टली आप बोल दो सर यही है, यही है, x का वैल्यू क्या हो गया 5 हो गया, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स 5 हो गए। क्या निकल में 5 हो सकते हैं क्या? निकल सिस्टम क्या होता है, इट इज डी एट। वहां के 5 इलेक्ट्रॉन, 5 ऑर्बिटल्स ऐसे होंगे क्या जो, जो सिंगली फील्ड होंगे? पॉसिबल नहीं है, डी एट सिस्टम है, चार चार लोग आएंगे तो उसमें टेट्राहेड्रल शेप बना हुआ एस पी थ्री हो जाएगा, भरा हुआ है, डी एस पी टू हो जाएगा। तो निकल में ये पॉसिबल ही नहीं है। निकल में क्या हो सकता है मैक्स टू मैक्स? निकल में ये हो सकता है कि आपका जो ऑर्बिटल है, अगर मैं इसको बोलता हूं थ्री डी ऑर्बिटल, तो थ्री डी ऑर्बिटल में आपका जो आएगा फोर एस, अगर यहाँ पर जीरो स्टेट है, जीरो फर्स्ट वाले केस में जीरो स्टेट है, ठीक है ना। आगे आने वाला क्या है, आगे आने वाला मान लीजिए हमारे पास है फोर एस है, है ना। तो ये फोर एस है, four S two three D eight basically information हो जाएगा ऐसे हम लिखे तो। तो ये इलेक्ट्रॉन्स क्या है, फोर एस यहां पर है, तो यहां पर आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब बहुत होगा तो ये इलेक्ट्रॉन्स या तो पहले से गायब होंगे, पहले वाले केस में क्या हो जाएगा, इंफॉर्मेशन बता रहा है आपको, देखिए दो दो चार दो छह सात आठ ऐसे होना चाहिए था, बट इंफॉर्मेशन क्या बता रहा है, ये टेट्राहेड्रल है। टेट्राहेड्रल कैसे हो सकता है, हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा बच्चे लोग, एस पी थ्री। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो टेट्राहेड्रल बता रहा है इसका मतलब ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है, यानी एस इसका खाली होगा, है ना। तो खाली होगा क्या करेंगे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो कहां चला जाएगा, यहां और यहां करके पेयर हो जाएगा। सो फोर्स पेयरिंग हो जा रही है, फोर्स पेयरिंग हो जा रही है, इस कारण से ये क्या बन जाएगा, ये खाली करेगा अपना फोर एस और आपका बन जाएगा क्या, three D ten, three D ten, और ये फोर एस खाली हो गया। ओके, तो three D ten four S हो जाएगा। फिर यहां से एस और तीन पी आगे आके आपका फोर पी ऑर्बिटल यूज करेगा और आपका एस पी थ्री हाइब्रिडाइज हो जाएगा। क्या सीखने को मिला कि जो टेट्राहेड्रल का जो इंफॉर्मेशन है वो डायरेक्टली हमें बता रहा है कि वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है, नंबर वन। निकल जीरो स्टेट में है, एस ऑर्बिटल खाली करना पड़ेगा बिकॉज आने वाले लोग की संख्या है चार, चार सीओ आने वाले हैं। तो ऐसे केस में चार सीओ को चार खाली ऑर्बिटल्स चाहिए, तो चार खाली ऑर्बिटल्स फोर एस और तीन ऑर्बिटल जो फोर पी के हैं, दोनों मिला के चार ऑर्बिटल्स हो जा रहे हैं। ओके, तो यहां पर कोई खाली नहीं हुआ। और मैक्सिमम क्या हो सकता है कि एन आई टू प्लस, जैसा कि आपको लेक्स टू केस में बन रहा है N I two plus, N I two plus में क्या होगा, फोर एस जीरो हो जाएगा, थ्री डी एट हो जाएगा। अब थ्री डी एट को बनाने के दो तरीके हैं, या तो वो फोर्स पेयरिंग साथ बनेगा जस्ट लाइक दिस वन, एक खाली हो जाएगा, फोर भरा एक खाली हो गया, या तो आपका फोर्स पेयरिंग ना हो, मतलब जबरदस्ती आपने नहीं भरा हुआ है, है ना, तो उसमें क्या हो जाएगा, उसमें आपका हो जाएगा एक एक भरा होगा ऐसे। फोर्स पेयरिंग में आपने ये डी को जबरदस्ती खाली करवाया है और यहां पर आपका खाली नहीं हुआ है। This is a case of force pairing, isn't it? Force pairing में आपका क्या हुआ, एक भी इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड नहीं है। वेयरएज अगर इस केस में देखेंगे तो यहां पर अगर पेयरिंग नहीं हुआ, फोर्स पेयरिंग नहीं हुआ है, तो यहां पर एक्स विल बी मैक्सिमम कितना होगा, टू। ये पांच है, इसका मतलब ये निकल तो हो ही नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर विल बी डी।
मैंगनीज में पाँच इलेक्ट्रॉन आएगा और यहाँ पे दिया हुआ है टेट्राहीड्रल। इस इंफॉर्मेशन का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर आपका फोर्स पेयरिंग नहीं हुआ है, अदरवाइज आपका डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व हो जाता है कि नहीं। कैसे पता होगा हमें? बिल्कुल सही है, आपको पता है मैंगनीज है, क्या होता है इसका four S two three D five है ना। यहां पर ऑक्सीजन स्टेट कितना है मैंगनीज का, देखो मैंगनीज का ऑक्सीजन स्टेट कितना हो जाएगा, सपोज मैंने इसको मान लिया x, तो x plus four into minus one, bromine का, ब्रोमाइड का माइनस वन होगा, should be equals to minus two, x will be equals to plus two, है ना। यहां से आप निकाल लिए हो कि मैंगनीज प्लस टू स्टेट में है। अब मैंगनीज प्लस टू स्टेट में है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, फोर एस जीरो हो जाएगा, बाहर वाला ही इलेक्ट्रॉन निकलता है। गलती हो जाता है कि डी का निकाल दिया है ना, ना बाहर वाला ही इलेक्ट्रॉन निकलेगा। ये डी फाइव हो गया। अब डी फाइव में ही आपका पाँच अनपेयर्ड हो रहा होगा। अब सर आप कैसे बोल रहे हो पाँच अनपेयर्ड है, हो सकता है पेयर्ड हो गया होता। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है तो ये समझना इसी इंफॉर्मेशन को जो आप बोल रहे हो यहां पर दिया गया है कि टेट्राहीड्रल है, अगेन sp3 orbital involve होगा। अगर मैं फोर्स पेयरिंग कर रहा हूंगा, जबरदस्ती मैंने फोर्स पेयरिंग किया है, किस लिए करूंगा, ताकि मैं ऑर्बिटल्स को इन्वॉल्व कर पाऊं, है कि नहीं। पर यहां पर अगर मेरे को अगर फोर्स पेयरिंग करना भी हुआ तो क्या बनेगा बच्चा लोग, ये बनेगा कि आपका एक दो और यहां पर, यानी दो ऑर्बिटल शुड बी अवेलेबल। तो हाइब्रिडाइजेशन जो बनना चाहिए था वो डी टू लेके कुछ बनना चाहिए था, यहां ऐसा तो हुआ नहीं। इसीलिए आप डायरेक्टली देख के बोल सकते हो कि it's must be D option. तो इतना इंफॉर्मेशन हम लोग ने एनालाइज किया आपको ये समझाने के लिए। इस क्वेश्चन का आंसर मात्र दस सेकंड में निकल सकता है, प्रोवाइडेड आपको ये इंटरप्रेट करना आता हो कि ये 5.9 का मतलब होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या पाँच। निकल में मैक्सिमम जो हम लोग यूज करते हैं उसमें एक्स का वैल्यू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, दो। तो आंसर मैंगनीज के अलावा कोई और हो ही नहीं सकता। ओके, क्लियर, इंफॉर्मेशन क्लियर हो गया। I hope you have enjoyed it, learned few more things. Okay, thank you.